फिर से स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज आप लोगों के साथ मफलर की एक नई वीडियो शेयर कर रही हूँ। देखिए, ये बनाया है मैंने मफलर का बेहद खूबसूरत knitting design, काफ़ी ब्यूटीफुल knitting design है ये। देखिए पूरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए सबसे आसान है और सबसे जल्दी तैयार हो जाते हैं और इसके लुक वाइज भी ये काफ़ी ब्यूटीफुल डिज़ाइन है। तो देखिए पूरी वीडियो।
स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज आप लोगों के साथ मफलर की एक नई वीडियो शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैंने ये लिए हैं, देखिए नाइन नंबर की सिलाई, ये देख सकते हैं आप। और ये है ओसवाल कंपनी का ऊन थ्री प्लाई वाला, तो इसका यूज कर रही हूँ क्योंकि ये थ्री प्लाई वाला ऊन काफ़ी सॉफ्ट रहता है और इसमें शाइनिंग काफ़ी अच्छी होती है, तो इसी का यूज कर रही हूँ मैं आज। तो सबसे पहले आपको फंदे डालने बताऊँगी तो कि किस तरीके से हम मफलर बनाने के लिए फंदे डालते हैं और कितने फंदे हमने डालने चाहिए। तो देखिए ये है तागा फर्स्ट लेयर, इसको इस तरीके से आप डबल कर लीजिए। ये देखिए मैंने डबल कर लिया। ये देखिए इस तरीके से आप इसको डबल कर लीजिए। इस तरीके से हमने थ्री थ्री लेयर इसकी कर दी। ये देखिए, और इस ये देखिए इधर रखा है मैंने ये गुल्ला। और अब थ्री लेयर करने के बाद ये देखिए इस तरीके से बीच में हम यहाँ पर सिलाई डाल देंगे। ये देखिए सिलाई डाल दी मैंने, गुल्ला अपनी लेफ्ट साइड रखा है मैंने। तो ये देखिए इस तरीके से आप थंब में लपेटिए धागे को। ये एक फंदा मैंने इसमें टो,
टोटल फोर्टी टू फंदे डालेंगे।
दो फंदे टाइट कीजिए आप। ये देखिए थंब में लपेटा, थ्री, फिर दो फिंगरों के बीच इस तरीके से लेना है। इससे जो फंदे होते हैं वो काफ़ी अच्छे बनते हैं। फोर, फिर एक बार थंब में लपेटेंगे और एक बार इस तरीके से दो फिंग, ये देखिए थंब और ये दो फिंगरों के बीच इस तरीके से धागे को रखेंगे, इस तरीके से सिलाई में रखते हुए। ये देखिए फिर धागे को यहाँ हम इस तरीके से लपेटेंगे। एक बार थंब में लगाएंगे ये और एक बार टू फिंगर के बीच। तो देखिए इसी तरीके से मैं
फोर्टी टू फंदे डाल के दिखाती हूँ।
फंदे डालते हैं, जो तरीका मैंने आपको बताया है। तो इसमें हमने फर्स्ट लाइन उल्टा बना के कंप्लीट करना होता है। देखिए इस तरीके से फर्स्ट रो को आप उल्टा बना लीजिए। ये सिलाई अपनी साइड, धागा अपनी साइड रखते हुए ये पूरी रो हम उल्टा कंप्लीट करेंगे। तो इस तरीके से पूरी रो को उल्टा कंप्लीट करके दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरीके से पूरी रो उल्टी रहेगी। फिर कैसे डिजाइन डालना है वो बताऊंगी। देखिए फर्स्ट रो मैंने उल्टा बना के कंप्लीट कर दिया है। ये देखिए ये जो फंदे डालने की ये तरीका है, ये काफ़ी ब्यूटीफुल तरीका है। देखिए इससे नीचे की जो बॉर्डर आते, आता है ये काफ़ी सुंदर आता है।
तो देखिए अब किस तरीके से हमने इसमें डिज़ाइन डालना है, वो देखिए आप। देखिए फर्स्ट जो स्टार्टिंग का फंदा है इसको हम बिन लेंगे। देखिए उल्टा बना लिया मैंने। अब देखिए हमने दो का एक करना है, ये दो फंदे हैं, दो का हमने एक कर लिया, ठीक हो गया। और अब इस तरीके से हम धागा लपेट लेंगे और एक धागा लपेट लिया, इस फंदे को इस तरीके से निकाल लेंगे। फिर हम दो का एक करेंगे और फिर हम धागा लपेटेंगे और सामने वाले फंदे को इसी तरीके से निकाल लेंगे। फिर दो का एक करेंगे, फिर धागा लपेटेंगे, यानी कि दो का एक करने से दो का एक किया तो एक फंदा कम हो गया, धागा लपेटने से एक फंदा बढ़ गया और उसके सामने वाले फंदे को बिना बिने हुए इस तरीके से निकालना है। ये देखिए फिर दो का एक किया और दो का एक करने से एक फंदा कम हो गया, धागा लपेट दिया तो फंदा बढ़ गया। सामने वाले फंदे को बिना बिने हुए लेना है। फिर दो का एक किया। तो इसी तरीके से हम पूरी रो कंप्लीट करेंगे। दो का एक धागा लपेटेंगे, सामने वाले फंदे को बिना बिने हुए लेंगे। फिर दो का एक करेंगे, धागा लपेटेंगे, सामने वाले फंदे को बिना बिने हुए लेंगे। फिर दो का एक करेंगे, धागा लपेटेंगे, सामने वाले फंदे को बिना बिने हुए लेंगे।
देखिए ये बेहद खूबसूरत और बेहद आसान knitting design है। देखिए लास्ट में हमारे दो फंदे शेष बचते हैं इसमें, क्योंकि फोर के मल्टीपल में हम इसमें फंदे लेते हैं, इसलिए मैंने इसमें फोर्टी टू फंदे लिए हैं। और लास्ट के दो फंदों को हम उल्टा बिन लेंगे, लास्ट के दो फंदों में हम कोई भी डिज़ाइन नहीं डालेंगे।
देखिए इस तरीके से मैंने अपनी पूरी रो कंप्लीट कर दी है और काफ़ी ब्यूटीफुल डिज़ाइन बन के रेडी होता है। अब आते हैं हम अपनी बैक साइड। देखिए बैक साइड की रो में सभी फंदों को हमने उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करना है। जो फंदा हमने स्किप किया था उसको भी उल्टा बनाना है और जाली वाला फंदा भी उल्टा बना, जो लपेटा था उसको भी उल्टा बनाना है। यानी कि सभी फंदों को उल्टा उल्टा बनाते हुए हम अपनी पूरी रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए।
देखिए इस तरीके से मैंने बैक साइड की रो पूरी उल्टी उल्टी कंप्लीट कर दी है। देखिए ये बेहद खूबसूरत knitting design बन के रेडी हो गया है। अब इसी डिज़ाइन को हमने आगे को बनाते हुए चलना है। देख सकते हैं आप इस डिज़ाइन को रिपीट करते हुए मैंने इतना कंप्लीट कर दिया है और देखिए बेहद खूबसूरत ये मफलर का डिज़ाइन बन के रेडी हो गया है और देखिए इसका जो डिज़ाइन है काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। तो इसी तरीके से आप भी रेडी कर लीजिए और किस तरीके और इसको हम इसकी जो लेंथ रखेंगे वो डेढ़ मीटर रखेंगे। देखिए हम मफलर में लगाएंगे हम नीचे से लटकन यानी कि झालर, तो किस तरीके से बनाते हैं वो देखिए।
फोर फोल्ड में फोर फोल्ड कीजिए। ये देखिए टू बार मैंने किया, थ्री फोर। देखिए फोर बार फोल्ड करने के बाद इस तरीके जो ये फर्स्ट होल है इसके अंदर हम इस तरीके से तागा डालेंगे। देखिए और ये देखिए इस तरीके से तागे के बीच से ये इस तरीके से निकाल के यहाँ पर नॉट लगा देंगे। ये देखिए इसी तरीके से हमने सब में सब होलों में एक एक बार तागा डालना है। देख सकते हैं मैंने इसमें नीचे से इस तरीके से झल्लर लगा दिए हैं, आप लटकन भी बोल सकते हैं। ये देखिए घर ये इस तरीके से ये खूबसूरत सा डिजाइन बन, ये मैंने झल्लर लगा दी है। अब इनको आप बराबर कट कर लीजिए। ये देखिए इस तरीके से अब इसको हम बराबर कर लेंगे।
देखिए इस तरीके से आप मफलर के डिज़ाइन को आगे बढ़ाते हुए इसकी लेंथ डेढ़ मीटर रख लीजिए। और अगर आपको ज़्यादा लंबा या ज़्यादा, अगर आप शॉर्ट मफलर बनाना चाहते हो तो लेंथ कम कर सकते हैं और अगर आपको ज़्यादा लंबाई चाहिए तो लेंथ बढ़ा सकते हैं। आप अपने गले में डाल के अपने लेंथ के अकॉर्डिंग मफलर की लेंथ भी रख सकते हैं। और नॉर्मल जो मफलर की लेंथ रहती है वो डेढ़ मीटर रहती है। तो अगर मफलर का ये डिज़ाइन आप लोगों को पसंद आए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें, नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही ऑल के बटन पर क्लिक करें जिससे कि हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँचे। और इससे पहले भी मैंने मफलर के डिज़ाइन की वीडियो अपने ही चैनल पर अपलोड की है, तो देख सकते हैं मेरे चैनल पर जाके सभी वीडियो। Thanks for watching. अब मिलूंगी एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।